लखीमपुर की हिंसा में शिकार हुए थे श्यामसुंदर निशाद वा पत्रकार रमन कश्यप। लखीमपुर की निखासन में दोनों मृत्कों के परिवार रहते हैं। हिंदुस्तान की हर गरीबों को नय दिलाने के लिए अपनी जान हथली पर रख करके और सच को जनता तक पहुंचाने का प्रयास मेडिया करती है। यह बड़ा दुखद है कि उनका इस हिंसा में निधन हुआ है। मेरी शंबेदना सबसे पहले उस परिवार को मैं शहन सकती इश्वर पदान करें। को भावना ब्यक्त करता हूं और उस परिवार के प्रति एक शंबेदना जाहिर करता हूं। और मैं यह जरूर कहूंगा कि आप देख लिए उत्रप्रदेश की सरकार प्रमकुजयोगी आदितनाद महराजी हमेशा नयाइपरी रहे हैं। और चहें गरीब आम जन्मानस हो, किसान हो, चहें नवजवान हो, चहें गरीब हो, अमीर हो, चहें पित्रकार हो, चहें सासन, प्रशासन की लोग हो, सब के प्रति, उनकी एक जैसी भावना है, किसी एक साथ नयाइ नहीं होना चाहिए, नयाइ के लिए हमेशा तत्तर हैं। और अई घटना अगर हुई है तो उसकी जांच चल रही है जांच में जो भी व्यक्ति दोसी पाये जाएगा निश्ची तोर पर पुजी महराजी और महराजी की सरकार उस दोस्यों के खिलाब कड़ी से कड़ी कारवाई करने का काम जरूर करेगी यह हम लोगों को पूरा फ्र मिले मस व्यक्ति